प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दस की विज्ञान की worksheet नंबर 48 करेंगे। आज की worksheet बच्चों तत्वों का आवर्त वर्गीकरण से संबंधित है और इसमें आज हम कुछ टॉपिक पढ़ेंगे आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ति से संबंधित। तो टॉपिक पहला हमारा रहेगा संयोजकता। आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ति से संबंधित टॉपिक संयोजकता। तत्वों की संयोजन अक्षमता को संयोजकता कहते हैं। संयोजन होता है बच्चों जुड़ना, किसी भी अन्य तत्वों के साथ जुड़ने की अक्षमता को संयोजकता कहते हैं। बाह्यतम कोश को पूरा करने के लिए तत्वों को जितने इलेक्ट्रॉन लेने या साझा करने की जरूरत होती है वह तत्वों की संयोजकता कहलाती है। तो इसकी परिभाषा परिभाषा बच्चों इस तरह भी दे सकते हैं हम कि बाह्यतम कोश को पूरा करने के लिए तत्वों को जितने इलेक्ट्रॉन लेने, देने और साझा करने की आवश्यकता या जरूरत होती है उस तत्वों की संयोजकता कहलाती है। आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर संयोजकता पहले एक से चार तक बढ़ती है और फिर जीरो तक घटती है। देख सकते हैं, सोडियम एक, मैग्नीशियम दो, एल्यूमिनियम तीन, सिलिकॉन चार, फिर फास्फोरस तीन, फिर सल्फर, क्लोरीन, आर्गन तक फिर जाते हैं तो ये जीरो हो जाती है। समूह में संयोजकता समान रहती है। ये बताया कि आवर्त में तो पहले बढ़ती है फिर घटती है, लेकिन समूह में संयोजकता एक समान रहती है। जैसे पहले समूह में हम लेते हैं तो उसमें पहले समूह में संयोजकता एक मिलेगी हमें, दूसरे समूह में संयोजकता सभी तत्वों की दो मिलेगी। परमाणु साइज इंपॉर्टेंट है बच्चों। परमाणु साइज से परमाणु की त्रिज्या का पता चलता है। परमाणु के केंद्र से उसके सबसे बाहरी कोश की दूरी ही परमाणु के साइज को दर्शाती है। आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है, क्योंकि नाभिक में आवेश के बढ़ने से यह इलेक्ट्रॉनों को नाभिक की ओर खींचता है, क्योंकि नाभिकीय बल ज़्यादा हो जाता है जिससे परमाणु का साइज घट जाता है। उदाहरण के लिए जैसे हम लेते हैं सोडियम तीसरा आवर्त हम लेते हैं, थर्ड आवर्त में त्रिज्या देखिए पिकोमीटर में दी गई है, सोडियम की एक सौ छियासी है, मैग्नीशियम की 160 होती है, एल्यूमिनियम की एक सौ तिरालीस। तो इस तरह से घटती चली जाती है और क्लोरीन की 99 हो जाती है, निन्यानवे पर आ जाती है। इस तरह से कम होती चली जाती है आवर्त में। तो बच्चों समूह में देखेंगे समूह में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु का साइज बढ़ जाता है क्योंकि नए कोषों की संख्या बढ़ती है, जिससे कि नाभिक और बाहरी कोश की दूरी बढ़ जाती है। तो ऊपर से नीचे जाते हैं तो देखिए किस तरह से ये बढ़ती चली जाती है परमाणु त्रिज्या। समूह एक के तत्वों की परमाणु त्रिज्या दिखाई गई है, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. उसके बाद बच्चों धात्विक गुणधर्म। धात्विक गुण का अर्थ है कि किसी तत्व के परमाणु द्वारा इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता। धातुएं आवर्त सारणी में बाईं तरफ रखी जाती है और इनमें इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता होती है, इसी वजह से इनके ऊपर प्लस चिन्ह पाया जाता है। जैसे मैग्नीशियम के ऊपर टू प्लस होता है, सोडियम के ऊपर एन ए प्लस होता है, ये इलेक्ट्रॉन त्यागती है। आवर्त में बाईं से आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर धात्विक गुण कम हो जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉनों पर नाभिकीय आवेश बढ़ता है और इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति घट जाती है। धातु इलेक्ट्रॉन खोते हैं और धनात्मक आयन बनाते हैं, अतः धातु विद्युत धनात्मक तत्व कहलाते हैं। समूह में ऊपर से नीचे आने पर धात्विक गुण बढ़ता है क्योंकि संयोजी इलेक्ट्रॉनों पर नाभिकीय आवेश घटता है और बाहरी इलेक्ट्रॉन सुगमतापूर्वक निकल जाते हैं। अधात्विक गुणधर्म बच्चों, अधात्विक विद्युत ऋणात्मक होती हैं, जैसे फ्लोरीन है एफ माइनस, ऊपर माइनस का चिन्ह लगा देते हैं, क्लोरीन है सी एल माइनस, क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर आबंध बनाने की प्रवृत्ति होती है। धातुएं आवर्त सारणी में दाईं ओर पाई जाती है, दाईं तरफ इनको रखा जाता है आवर्त सारणी में। आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर अधात्विक गुण बढ़ता है क्योंकि नाभिकीय प्रभाव प्रभावी नाभिकीय आवेश बढ़ने के कारण इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति बढ़ जाती है। समूह में ऊपर से नीचे आने पर अधात्विक गुण कम होता है क्योंकि प्रभावी नाभिकीय आवेश कम हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता कम हो जाती है। आवर्त सारणी के मध्य में उपधातुएं या अर्धधातुएं पाई जाते हैं। यह कुछ गुण धातुओं के तथा कुछ गुण अधातुओं के दर्शाती है, यानी अर्धधातुएं अथवा उपधातुओं में बच्चों कुछ धातुओं के गुण पाए जाते हैं, कुछ अधातुओं के, दोनों के गुण मिक्स पाए जाते हैं। इसमें धातु ऑक्साइड आक्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं, जबकि अधातु ऑक्साइड अम्लीय प्रवृत्ति के अथवा प्रकृति के होते हैं।
आइए बच्चों कुछ अभ्यास के क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, परमाणु साइज आवर्त में घटता जाता है, इसका कारण बताइए। ऑप्शन सी, नाभिकीय बल में वृद्धि के कारण। संयोजकता से आप क्या समझते हैं? किसी तत्व के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के द्वारा उसकी संयोजकता कैसे ज्ञात की जा सकती है? बच्चों इसकी परिभाषा आप यहाँ से लिखेंगे। तत्वों की संयोजन क्षमता को संयोजकता कहते हैं, तो यहाँ से लेकर के आप यहाँ तक लिख सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से उस पर तत्वों की परमाणु संयोजकता हम ज्ञात कर सकते हैं और किसी तत्व के आखिरी कक्ष में मौजूद इलेक्ट्रॉनों की संख्या को संयोजकता के रूप में दर्शाया जा सकता है। किसी तत्व, जैसे हम सोडियम को लेते हैं, सोडियम का की परमाणु संख्या बच्चों ग्यारह होती है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक होता है। इसके आखिरी कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है, इसलिए इसकी संयोजकता एक है। इसी तरह मैग्नीशियम होता है बच्चों, मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो होगा, तो इसकी संयोजकता बच्चों दो होगी, क्योंकि इसके आखिरी कक्ष में मौजूद इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो है। क्वेश्चन नंबर तीन पर आ जाइए। किसी तत्व के धात्विक अभिलक्षण से आप क्या समझते हैं? समूह में नीचे की ओर आने पर यह कैसे बदलता और कारण बताइए। तो बच्चों इसमें धात्विक अभिलक्षण पूछा गया है और समूह में पूछा गया है। इसकी परिभाषा आप ये लिखेंगे, ये वाली और ये वाली लिखेंगे। समूह में ये धात्विक गुण बढ़ता है नीचे आने पर, ये दो वाले आप इसमें लिख देंगे, ये इसका आंसर है। समूह में नीचे की ओर आने पर और आवर्त में बाएँ से दाईं ओर जाने पर परमाणु साइज की प्रवृत्ति किस प्रकार परिवर्तित होती है, कारण लिखिए। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर चार है, तो इसके लिए आंसर लिखेंगे परमाणु साइज की प्रवृत्ति, ये वाली लिखेंगे आवर्त में बाएँ से दाईं ओर जाने पर और समूह में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु साइज किस तरह से प्रभावित होता है, आप इसमें ये लिखेंगे। उसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर पाँच पर आ जाइए। चार तत्वों पी क्यू आर एस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बारह तेरह चौदह पंद्रह है, बताइए कि तत्व क्यू की संयोजकता क्या है। क्यू पर आएगा तेरह, क्यू तेरह पर आएगा, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लें, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा दो आठ तीन। तो बच्चों आखिरी कक्ष में तीन इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, इसलिए इसकी संयोजकता तीन होगी। फिर बच्चों इन्होंने पूछा है कि इन तत्वों को धातु धातु और अधातुओं में वर्गीकृत कीजिए। तो बच्चों धातुएँ हैं पी और क्यू जो है वो धातुएँ हैं, जबकि आर जो है वो उपधातु है और एस जो है वो अधातु है। दो धातुएं पी और क्यू धातुएं हैं। आर जो है वो उपधातु अथवा अर्ध धातु है और एस जो है बच्चों वो अधातु है। तो इस तरह से आप वर्गीकृत कर सकते हैं। इनमें से कौन सा तत्व अत्यधिक क्षारीय ऑक्साइड बनाएगा? सबसे ज़्यादा क्षारीय ऑक्साइड कौन बनाते हैं? धातुएं बनाते हैं। और धातु कौन है बच्चों? बारह वाली दो धातुएं हैं, पी और क्यू। पी सबसे ज़्यादा क्षारीय ऑक्साइड बनाएगी।